तो हेलो साथियों, स्वागत है आपका अपने चैनल success junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए MP police कांस्टेबल अठारह अगस्त फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम एनालिसिस, जिसकी टाइमिंग है साढ़े आठ से साढ़े दस। आपका भी अगली किसी भी शिफ्ट में एग्जाम है तो आप अपने प्रश्नों को seven zero five two five four seven double zero three इस नंबर पर जरूर से जरूर सेंड कीजिएगा एक घंटे के अंदर अंदर। केवल प्रश्न भेजने के लिए ही ये नंबर है। अगर आपको कोई सहायता चाहिए एग्जाम रिलेटेड तो हमारा टेलीग्राम डिस्कस ग्रुप है, उसको आपको ज्वाइन कर लेना है, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। आज के जो प्रश्न है वो हमें रुचि तोमर जी ने भेजे हैं, जिनके चौरासी नंबर हैं। आशीष शर्मा जी ने भेजे हैं, जिनके बयासी नंबर हैं। आप दोनों लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए देखते हैं, आज पैटर्न चेंज हुआ है, घड़ी के प्रश्न आए हैं और घड़ी के कौन से प्रश्न पूछे गए हैं वो दोनों प्रश्न हमारे पास में आ चुके हैं, तो उन प्रश्नों के बारे में भी आपको डिटेल में हम जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि बारह सितंबर तक लगातार एग्जाम एनालिसिस आपके पास में केवल केवल success junction ही लेकर के आने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम जीके जीएस और एमपी जीके के बारे में यहां पर बात करने जा रहे हैं। तो देखिए, पहला प्रश्न है, गुरु गोविंद सिंह की जयंती किस माह में मनाई जाती है? आज आपके सिख के गुरुओं से दो प्रश्न आए हैं, यानी कि ये सिख गुरु अब स्टार्ट हो गए हैं। सेम टू सेम पटवारी वाला पैटर्न चल रहा है। अब चार से पाँच दिन तक सिख गुरुओं वाले भी जो आपके प्रश्न हैं वो आते रहेंगे। तो नवंबर माह में सिख गुरु गुरु नानक देव की जयंती मनाई जाती है। अगर आपको हिंदी के माह में पूछा गया तो चलिए देख लेते हैं। प्रत्येक वर्ष कार्तिक माह में, अगर हिंदी पूछा गया तो कार्तिक लिखा होगा वहां पर, कार्तिक माह में शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को सिख धर्म के प्रथम गुरु गुरु नानक देव की जयंती मनाई जाती है। तो देखिए, अगर हिंदी दिया गया हो तो कार्तिक है, और वैसे अगर आपकी इंग्लिश में दिया गया हो तो नवंबर आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, इस साल दो हज़ार बाईस की बात करते हैं तो आठ नवंबर को गुरु नानक देव की जयंती मनाई गई है। ठीक है, चलिए, गुरु नानक देव का जन्म तलवंडी में हुआ था, ये भी आपको याद रखना। ठीक है, आठ नवंबर दो हज़ार बाईस को जो है इस बार मनाया गया है। ठीक है, इनका जन्म पूछा जा चुका है एस एस सी में, तलवंडी में इनका जन्म हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न था, अब ये आपका रीजनिंग का प्रश्न भी हो सकता है और आपका जीके का भी प्रश्न हो सकता है। जिस तरह से भागीरथी से गंगा नदी का उद्गम होता है, उसी तरह से क्षिप्रा नदी का उद्गम मध्य किस प्रदेश से होकर होता है? मतलब आपके सीधे आपसे पूछ रहा था किस प्रदेश में होता है क्षिप्रा नदी का उद्गम, थोड़ा सा घुमा फिरा करके पूछा है। सही आंसर आपका हो जाएगा जानापाव की पहाड़ी, यानी कि मध्य प्रदेश में क्षिप्रा नदी का उद्गम होता है। ठीक है, आपसे स्टेट पूछा था तो स्टेट आपका मध्य प्रदेश आंसर हो जाएगा, लेकिन हम आपको पूरा डीप में डीपली जानकारी देने वाले हैं कैसे कैसे कहां कहां उद्गम होता है क्षिप्रा नदी का, क्योंकि आगे यहां से प्रश्न बनेगा। तो क्षिप्रा नदी का उद्गम जानापाव की पहाड़ी से होता है। देखिए, तो क्षिप्रा नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के महू छावनी से लगभग सत्रह किलोमीटर दूर जानापाव की पहाड़ी से माना जाता है। ठीक है ना, आगे बढ़ते हैं। यह स्थान भगवान विष्णु के अवतार भगवान परशुराम का जन्म स्थान भी माना जाता है। क्षिप्रा नदी की उत्पत्ति के बारे में एक पौराणिक कथा का उल्लेख हिंदू धर्म ग्रंथों में देखने को मिलता है। ठीक है, उज्जैन का महाकाल मंदिर जो है वो क्षिप्रा नदी के किनारे ही स्थित है, ये भी आपको याद रखना है। ये प्रश्न आगे आपके एग्जाम में बनेगा। यहाँ हर बारह वर्ष बाद महाकुंभ का आयोजन किया जाता है, जिसे सिंहस्थ कुंभ कहते हैं, ये भी आपको याद रखना है। एक प्रश्न और आपका यहाँ पर बना था, पटवारी में प्रश्न बना था कि जो आपका सिंहस्थ कुंभ है वो क्यों मनाया जाता है? तो जब बृहस्पति ग्रह है, बृहस्पति ग्रह वो सिंह राशि में प्रवेश करता है तब जो है सिंहस्थ कुंभ लगता है। ये आपको याद रखना है, आगे घुमा फिरा करके ये प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से किस राज्य से होकर के सोन नदी नहीं बहती है? ऑप्शन में गुजरात दिया गया था, तो गुजरात में जो है सोन नदी नहीं बहती है। अब सोन नदी कैसे निकलती है, कहाँ कहाँ जाती है, कहाँ जाकर मिल जाती है, पूरी जानकारी सोन नदी के बारे में हम आपको देने वाले हैं। देखिए, तो सोन नदी को स्वर्ण नदी के नाम से भी जाना जाता है। सोन नदी मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार, इन तीन राज्यों में ही बहती है। चौथा ऑप्शन आपका गुजरात दिया था, तो गुजरात ही आपका आंसर हो जाएगा, गुजरात में नहीं बहती, ठीक है। इस नदी का उद्गम की बात करते हैं तो अमरकंटक मध्य प्रदेश से इसका उद्गम होता है, जहां से आपकी नर्मदा नदी उद्गम होता है वहीं से इसका भी उद्गम होता है, ठीक है। और पटना के निकट मनेर नामक स्थान पर यह जाकर के गंगा नदी में मिल जाती है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। और सोन नदी पर कौन सा बांध बना है ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, बाकी उसका आंसर हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर बता देंगे। इजराइल के वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है, करंट अफेयर से प्रश्न पूछा है, तो बेंजामिन नेतन्याहू जो है दोबारा यहाँ पर प्रधानमंत्री चुने गए हैं, ठीक है ना। इससे पहले यार लेपिड प्रधानमंत्री थे और अब जो है बेंजामिन नेतन्याहू को दोबारा प्रधानमंत्री बनाया है। देख लीजिए, तो बेंजामिन नेतन्याहू ने छठवीं बार इजराइल के प्रधानमंत्री पद की शपथ ली है। नेतन्याहू को एक सौ बीस सदस्यीय इजराइल संसद में तिरसठ सदस्यों का समर्थन था। सदन में चौवन सदस्यों ने उनकी सरकार के विरोध में वोट किया। नेतन्याहू ने अपनी कैबिनेट में इकतीस मंत्रियों और तीन उपमंत्रियों की नियुक्ति की है, ठीक है ना। इजराइल की राजधानी आपसे पूछी जाएगी तो इजराइल की राजधानी यरूशलेम है, ये भी आपको याद रखना है। अब ये प्रश्न बना क्यों, ये करंट अफेयर का प्रश्न इसलिए बना है क्योंकि देखिए अभी इजराइल ने जो आपका रूस वाला युद्ध चल रहा था तो उसमें जो है भाग लिया था और जो मतलब उनकी मध्यस्थता वगैरह करवाई थी इजराइल ने, ठीक है ना। और यहाँ के दोबारा प्रधानमंत्री कौन बने हैं, तो दोबारा यहाँ के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू बने हैं, इसलिए ये प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया था। इसकी वीडियो हम बना चुके हैं। वहीं से प्रश्न है कि जो आपके नवनियुक्त जो आपके राष्ट्रपति प्रधानमंत्री हैं उनकी वीडियो बना चुके हैं। एक बार आप चैनल के अंदर विजिट करेंगे तो वहाँ के नवनियुक्त प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति और वहाँ की राजधानी और वहाँ की मुद्रा, ये वीडियो बना चुके हैं। अब यहाँ से एक या दो प्रश्न डेली आना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो वो वीडियो भी आपको देख लेना, टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, नहीं तो चैनल के लोगों पर क्लिक करेंगे थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। आर बी सी का जीवन काल कितना होता है, ये प्रश्न पूछा गया, तो आर बी सी का जीवन काल एक सौ बीस दिनों का जीवन काल होता है आर बी सी का, ठीक है। चलिए आपको और जानकारी दे देते हैं आर बी सी के अलावा। तो आर बी सी का औसत जीवन काल एक सौ बीस दिनों का होता है। एक स्वस्थ वयस्क व्यक्ति के रक्त में औसतन आर बी सी की मात्रा तीन और पाँच मिलियन से तीन दशमलव पाँच मिलियन से पाँच दशमलव पाँच मिलियन तक इसकी जो है मात्रा होती है अगर व्यक्ति स्वस्थ है तो, ठीक है। अब यहाँ पर डब्ल्यू बी सी का आगे आपसे पूछा जा सकता है, तो चलिए देख लीजिए। डब्ल्यू बी सी का जीवन काल दो से चार दिन होता है और प्लेटलेट्स या फिर प्रोथ्रोम्बिन का जीवन काल तीन से पाँच दिन होता है। इन, इन दोनों का भी जीवन काल आपको याद रखना है, हो सकता है आपसे आगे एग्जाम में पूछ लिया जाए। वीडियो को लाइक नहीं किया तो मेरे भाई एक बार फिर से आपसे निवेदन है, वीडियो को लाइक कर देना। नीचे अगर आप देखेंगे ना, यहाँ पर ऐसे आप देखेंगे तो एक लाइक का बटन दिख रहा होगा, उसको दबा दीजिए, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। बंगाल विभाजन कब हुआ था, यह प्रश्न आपका पूछा गया है। बेसिकली बंगाल विभाजन से रिलेटेड कुछ प्रश्न पूछा गया था स्टेटमेंट वाला, लेकिन बंगाल विभाजन के बारे में संपूर्ण जानकारी आपको देने वाले हैं। उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच को बंगाल विभाजन हुआ था, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच को भारत के तत्कालीन वायसराय कर्जन के द्वारा किया गया था, ठीक है। लॉर्ड कर्जन उस समय पर वायसराय था। ये स्टेटमेंट में प्रश्न पूछा गया होगा कि वायसराय कौन था, कब हुआ था, ये सब पूछा गया होगा, ठीक है। देखिए, एक मुस्लिम बहुल प्रांत का सृजन करने के उद्देश्य से ही भारत ने भारत के बंगाल को दो भागों में बांट दिए जाने का निर्णय लिया गया। बंगाल विभाजन सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच से प्रभावी हुआ था, ठीक है। तो ये याद रखना, प्रभावी कब से हुआ, सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच से, और घोषणा कब की गई थी, उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच को। ये दोनों डेट आपको याद रखनी है, इनमें से ही स्टेटमेंट वाला प्रश्न बना होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, एक और सिख धर्म से प्रश्न पूछा गया है, गुरु अंगद देव सिख धर्म के कौन से क्रम के गुरु थे? अब कुछ लोग कह रहे हैं कि दसवें क्रम के गुरु पूछे गए थे, कुछ कह रहे हैं गुरु अंगद देव के बारे में पूछा गया था। हम आपको एक तरफ से पूरे के पूरे दस गुरुओं के बारे में बता दे रहे हैं कौन कौन से क्रम का गुरु था। हालांकि कल इस पर हम डिटेल वीडियो लेकर के आने वाले हैं सुबह, क्योंकि आज दो प्रश्न पूछा है, वही पटवारी वाला पैटर्न है। अब यहाँ से आपसे दो से तीन प्रश्न डेली जो है सिख धर्म से पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए देख लीजिए, पहले गुरु गुरु नानक देव थे, दूसरे गुरु गुरु अंगद देव, तीसरे गुरु अमरदास, चौथे गुरु रामदास, पांचवें गुरु हैं गुरु अर्जन देव। याद रखना इनका नाम अर्जुन नहीं अर्जन है, ठीक है। छठवें गुरु गुरु हैं गुरु हरगोविंद, सातवें हैं गुरु हरिराय, आठवें गुरु हैं हरकिशन, नौवें गुरु हैं तेग बहादुर और दसवें गुरु हैं गुरु गोविंद सिंह, ठीक है। ये दसों गुरुओं के बारे में आपको हमने बता दिया। इसके बाद में ये गुरु प्रथा का समापन हो गया था और जो गुरु ग्रंथ साहिब है उन उन्हीं को जो है गुरु मान लिया गया। इसके बाद में कोई गुरु नहीं बना था, ठीक है। और सिखों को जो है सैन्य धर्म से किसने परिचित कराया, सैनिकों के सैनिकों के रूप में किसने बदला, खालसा धर्म की स्थापना किसने की, वो सब गुरु गोविंद सिंह के द्वारा किया गया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दो हज़ार इक्कीस बाईस में भारत का वित्तीय घाटा कितना रहा है, तो तेरह से ऊपर था, तेरह दशमलव पाँच परसेंट के लगभग जो है दो हज़ार इक्कीस बाईस में भारत का वित्तीय घाटा रहा था, ठीक है। ये इकोनॉमिक्स से प्रश्न पूछा गया है। देखिए, तो वित्त वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में सरकारी आ, सरकारी राजकोषीय घाटा और सार्वजनिक ऋण जी डी पी अनुपात दोनों में तेजी से वृद्धि हुई और तब से धीरे धीरे गिरावट आ रही है। राजकोषीय घाटा वित्त वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में तेरह प्रतिशत से ऊपर था, ठीक है ना, बीस इक्कीस में तेरह परसेंट से ऊपर था, जो वित्त वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस या फिर बाईस तेईस में नौ दशमलव चार परसेंट रहा है। तो ये आपको ऑप्शन में देखना था कि नौ दशमलव चार परसेंट दिया गया या फिर तेरह दशमलव पाँच परसेंट दिया गया है। अगर दो हज़ार बीस इक्कीस का पूछा गया होगा तो हमने आपको बता दिया तेरह दशमलव पाँच परसेंट, दो हज़ार इक्कीस बाईस या फिर दो हज़ार बाईस तेईस का पूछा होगा तो नौ दशमलव चार परसेंट आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अक्षय तृतीया पर्व कब मनाया जाता है? सही आंसर है वैशाख मास के वैशाख मास के शुक्ल पक्ष को जो है अक्षय तृतीया पर्व मनाया जाता है। देखिए, तो अक्षय तृतीया वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया को हर साल मनाई जाती है। इस साल अक्षय तृतीया बाईस अप्रैल को मनाया गया, ठीक है।
अक्षय तृतीया को आखा तीज भी कहते हैं और इस प्रमुख रूप से मां लक्ष्मी के साथ धन देवता कुबेर जी की पूजा होती है। ठीक है, तो अक्षय तृतीया के बारे में ये जानकारी महत्वपूर्ण हो गई। आगे बढ़ते हैं, आपसे रेपो रेट पूछा है। हमने आपसे पहले भी कहा था कि यहाँ से प्रश्न जरूर बनेगा इकोनॉमिक्स से। इकोनॉमिक्स वाली वीडियो हमने परसों अपलोड कर दी, उसको जरूर देख करके जाना, वो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए रेपो रेट की बात करते हैं, जिन लोगों ने पढ़ रखा होगा उनके लिए बड़ा सिंपल हो जाएगा। देखिए रेपो रेट वह दर है जिस पर किसी देश का केंद्रीय बैंक धन किसी भी कमी धन की कमी की स्थिति में किसी वाणिज्यिक बैंक को पैसा देता है। ठीक है, रेपो रेट का उपयोग मौद्रिक मौद्रिक अधिकारियों द्वारा इन्फ्लेशन को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। भारत में इसका अधिकार भारतीय रिजर्व बैंक के पास में। अब ये टेक्निकल लैंग्वेज हो गई, अब सिंपल लैंग्वेज में समझिए। देखिए जैसे आपका आर बी आई हो गया, ठीक है, आर बी आई और ये एस बी आई हो गया। एस बी आई को पैसे की आवश्यकता पड़ती है तो क्या कहता है आर बी आई के पास में कि पापा पापा मुझे पैसा दे दो। आर बी आई क्या कहता है, बोलता है ठीक है हम तुमको पैसा दे देंगे, लेकिन हम केवल रिश्ते में तुम्हारे बाप लगते हैं, ओरिजिनल में बाप नहीं है। यानी कि हम आपको पैसा तो देंगे लेकिन हम उस पर कुछ दर से आपसे ब्याज लेंगे। तो उसी दर पर जो ब्याज लेता है तो उसी दर को हम रेपो रेट कहते हैं। यानी कि जो अपनी वाणिज्यिक बैंकें हैं आर बी आई से जिस रेट पर ब्याज लेती हैं उसे हम रेपो दर कहते हैं। ठीक है, बाकी हमने डिटेल में आपको जानकारी अपनी इकोनॉमिक्स वाली वीडियो में दे दी है, सर्च कर लेना economics by success junction M P police, तो आपके सामने आ जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, नेफ्ट से एक प्रश्न पूछा गया था। अब हो सकता है नेफ्ट का फुल फॉर्म पूछा गया हो, चलिए देखते हैं। तो नेफ्ट का पूर्ण रूप बताइए। नेफ्ट का फुल फॉर्म होता है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड्स ट्रांसफर। अब ये होता क्या है देखिए, तो नेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स फंड ट्रांसफर यह सुविधा सभी ग्राहकों के लिए ऑनलाइन माध्यम से इंटरनेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग के ग्राहकों के लिए उपलब्ध होती है। यानी कि नेफ्ट के माध्यम से आप अपना पैसा तेज गति से दूसरे किसी के पास में भेज सकते हैं। ठीक है ना, इसमें शुरुआत एक रुपये से आप जो है कितने भी रुपए आप भेज सकते हैं। इसके अलावा जो आर टी जी एस होता है, आर टी जी एस में आप मिनिमम जो है दो लाख रुपए ही भेज सकते हैं। दो लाख से कम रुपए आपके जो है ट्रांसफर नहीं होंगे आर टी जी एस में, जबकि नेफ्ट में आप एक रुपए से लेकर के कितने भी रुपए तक भेज सकते हैं। ये आपसे जो है पूछा जाता है कि किसमें कितने रुपए कब तक भेज सकते हैं। ठीक है, तो ये आपका पूरा क्लियर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अब हम यहाँ पर मैथ में बात करने वाले हैं। कुछ परिवर्तन मैथ और रीजनिंग में आज देखने को मिले हैं, तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले मैथ में आपका आज शंकु का आयतन पूछा गया था। ठीक है ना, शंकु का आयतन आपसे पूछा गया था और उसके बाद में समबाहु त्रिभुज का आज आपसे क्षेत्रफल पूछा गया था। ये दो प्रश्न ही आपके एडवांस के पूछे गए हैं और ये दोनों प्रश्न आपके मेंसुरेशन से ही पूछे गए हैं। ठीक है, उसके बाद में आपका दो प्रश्न एल सी एम से पूछे गए हैं, जिसमें घंटियों वाले प्रश्न आज देखने को मिले हैं। तो घंटियों वाले प्रश्न की प्रैक्टिस करके जाना, हालांकि सिंपल ही मैथ आपको देखने को मिल रहा है। दो प्रश्न आज आपके डिस्काउंट के, इसके अलावा दो प्रश्न परसेंटेज के पूछे गए हैं। विभाज्यता के नियम से फिर से चार प्रश्न पूछे गए हैं, जिसमें बारह का, आठ का, नौ का, इक्कीस का और कुछ बता रहे थे कि छः का नियम भी पूछा गया है। तो लगभग चार प्रश्न पूछे गए हैं और क्रम भी बताया है, जिन्होंने हमारे पास में पेपर भेजा उन्होंने क्रम बताया कि छियानवे से लेकर के निन्यानवे तक जो है आपके विभाज्यता के नियम से प्रश्न पूछे गए थे, एकदम लास्ट में रखे थे। तो ऐसा मत करना कि शुरू से ही लग जाना सवाल सॉल्व करने में, एक बार देख लेना कि सिंपल क्वेश्चन कहाँ पर दिए गए हैं। ठीक है, एक बार पूरा पेपर देख लेना, समय आपके पास में बहुत बचेगा।
सी आई से चार प्रश्न आपके पूछे गए हैं और सिंपल लेवल के ही प्रश्न आपके पूछे गए हैं। एक प्रश्न आपका किस्त वाला जरूर पूछा जा रहा है, ठीक है। बाकी सिंपल इंटरेस्ट से दो प्रश्न पूछे गए हैं। प्रॉफिट लॉस से आज तीन से चार प्रश्न प्रॉफिट लॉस से देखने को मिले हैं, ठीक है, जिसमें एक प्रश्न आपका डिस्काउंट वाला भी था। सिंप्लीफिकेशन के तीन प्रश्न और तीनों प्रश्न आपके कैलकुलेटिव स्तर के पूछे गए हैं। पूछा गया था कि अड़तीस का वर्ग करके और उसमें जीरो पॉइंट छः से भाग देना था, ऐसा प्रश्न आपसे पूछा गया, तो ज़्यादा कठिन है नहीं, आप अड़तीस का स्क्वायर आपको याद होगा तो जीरो पॉइंट छः का आप भाग आराम से दे ही लेंगे, ठीक है ना। दो प्रश्न मिक्सचर से पूछा गया, एक प्रश्न आपका करणी से पूछा गया था, ठीक है। उसके बाद में आयु से आज एक भी प्रश्न नहीं पूछा गया, आज एज से एक भी प्रश्न नहीं पूछा गया है। मेंसुरेशन का बता दिया दो प्रश्न हैं, एवरेज से आपका एक प्रश्न और रेशियो और प्रपोर्शन से भी दो प्रश्न आपके आज पूछे गए हैं। ये आपका मैथ का पूरा एनालिसिस हो गया। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं रीजनिंग में। तो भाई घड़ी अब रीजनिंग में शामिल हो गई है, कुछ दिन बाद कैलेंडर भी आ जाएगा। जिनका बाद में एग्जाम होता है उनकी तो किस्मत ही खराब होती है, ठीक है ना, ऐसे ही चेंज होता है। देखिए घड़ी की बात करते हैं, दो प्रश्न पूछे गए हैं। दो से आठ बजे के बीच में घड़ी की सुइयों में कितने डिग्री का कोण होगा, तो भाई यहाँ पर दो लिख लो, यहाँ पर आठ लिख लो, एक सौ अस्सी डिग्री का एंगल होता है, सबको पता है, सीधा बिल्कुल एंगल बनता है दो और आठ के बीच में, तो एक सौ अस्सी डिग्री आपका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद में दिया था उनतीस डिग्री चलने के लिए सेकेंड की सुई को कितना समय लगेगा, तो ये भी आपको पता है, उनतीस डिग्री कह लो या फिर तीस डिग्री कह लो, एक से अगर दो तक आती है तो ये आपका पाँच मिनट का समय यहाँ पर लगता है, ठीक है। चलिए कोडिंग डिकोडिंग के छह प्रश्न पूछे गए थे आज आपके। इसके अलावा कोडिंग डिकोडिंग से बहुत प्रश्न पूछे जा रहे हैं। अगर आपको ए बी सी डी की जो नंबरिंग है वो आपको याद है तो आप आराम से इन सवालों को सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद सिटिंग अरेंजमेंट के दो प्रश्न आज आपके सिटिंग अरेंजमेंट के पूछे हैं, बैठक व्यवस्था से। ब्लड रिलेशन से एक ही प्रश्न आज पूछा गया है। डायरेक्शन से बहुत प्रश्न पूछे जा रहे हैं, चार से पांच प्रश्न आपके डायरेक्शन के पूछे जा रहे हैं और सिंपल लेवल के नहीं आ रहे हैं, डायरेक्शन के प्रश्न डिग्री वाले भी आ रहे हैं। एक सौ पैंतीस डिग्री पर घुमा दिया, नब्बे डिग्री पर घुमा दिया, ठीक है ना। तो ऐसे प्रश्नों की प्रैक्टिस करके आपको जाना है। उसके बाद आइदर और नाइदर नॉर के दो प्रश्न पूछे थे, जिसमें एक प्रश्न तो आपका या तो वाला था और एक प्रश्न आपका यदि वाला था, ठीक है। मिसिंग लेटर के आज तीन प्रश्न पूछे गए हैं। मिसिंग लेटर की वीडियो हम कल बनाएंगे। आज हमने आपकी मिरर इमेज की वीडियो बनाई है, आपने देखी कि नहीं? सुबह आज सुबह ही हमने इसको अपलोड किया है, जाकर के जरूर देखना। कुछ ट्रिक्स और टेक्निक्स हमने आपको बता दी हैं, आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। रैंकिंग का एक प्रश्न पूछा था, फाइलों को क्रम में लगाने के लिए दिया गया था। ये फाइल नंबर एक है, ये फाइल नंबर दो है, इसको इसके ऊपर रखते हैं, इसको इसके ऊपर रखते हैं, ऐसे क्रम में लगाने के लिए दिया गया था, ठीक है। वाटर और मिरर में इमेज से सात प्रश्न आज आपके पूछे गए हैं। मैं पहले ही कह रहा था छह से सात प्रश्न पूछे जाएंगे और आज तीन प्रश्न आकृति वाले पूछे हैं, बाकी वही एम एन ओ इनका उल्टा कर दो, एक दो तीन का उल्टा कर दो। तो ये आज हमने मिरर और वाटर इमेज की ट्रिक वाली वीडियो डाल दी है, सुबह ही डाली है, जाकर के जरूर देख लेना भाई। उसको आप देख लेंगे तो ये सात के सात प्रश्न आप महज मुश्किल से मुश्किल से मुश्किल दो मिनट में छः से सात प्रश्न आप आराम से सॉल्व कर लेंगे। बहुत समय लगेगा तो दो मिनट का ही समय लगेगा। कुछ इस तरह की ट्रिक्स और टेक्निक्स बताई हैं। जैसे ही वीडियो खत्म होगी तो हम उस वीडियो को यहाँ पर टैग कर देंगे, तो इस वीडियो के समाप्त होते ही आपको वो वीडियो यहाँ पर मिल जाएगी, या फिर आप टेलीग्राम में भी जाकर के देख सकते हैं, ठीक है। चलिए दो प्रश्न आपके सीरीज के पूछे हैं। विलुप्त संख्या के दो प्रश्न पूछे गए हैं। सिलोजिज्म के जो आपका साइलॉग होता है, कुछ कुत्ते बिल्ली हैं, यहाँ से दो प्रश्न हैं। और कथन और कारण से दो नहीं भाई, कथन और कारण से तीन से चार प्रश्न देखने को मिले हैं, कथन और निष्कर्ष और कारण से, ठीक है ना। तो इसको भी आपको प्रैक्टिस करके जाना है। तो ये आपका पूरा रीजनिंग का सिस्टम बना दिया हमने। आगे बढ़ते हैं, ओवरऑल की बात कर लेते हैं। तो आज बड़ा ही मतलब एक तरह से कैसे दुर्भाग्य रहा है, जी के जी एस तीस नंबर की पूछी गई है आज, ठीक है। अब जिसकी जी के जी एस अच्छी होगी, हालांकि सिंपल ही प्रश्न है, लेकिन जिसकी जी एस अच्छी होगी वो यहाँ पर जो है अपनी बाजी मार लिया होगा। साइंस के मात्र चार से पांच प्रश्न ही आज पूछे गए हैं, मैथ के पूरे तीस प्रश्न पूछे हैं, रीजनिंग के छत्तीस प्रश्न लगभग पूछे हैं, ठीक है। कुल मिलाकर के आपका हंड्रेड नंबर यहाँ पर हो गया, लेकिन भाई जी के जी एस ज़्यादा पूछी गई, इसलिए थोड़ा सा दिक्कतों का सामना करना पड़ा है। टॉप फाइव स्कोर की बात कर लेते हैं तो देखिए छियासी, चौरासी, बयासी, सतहत्तर, छिहत्तर आज के ये टॉप फाइव स्कोर यहाँ पर देखने को मिले हैं। तो लेवल तो आपका थोड़ा सा कठिन किया है, लेकिन जिसकी जी के जी एस अच्छी थी वो यहाँ पर बाजी मार ले गया है, ठीक है। तो जी के जी एस में भी सिंपल प्रश्न पूछे थे, ज़्यादा कठिन प्रश्न नहीं पूछे गए थे, ठीक है। चलिए सजेशन की बात करते हैं तो देखिए मिरर इमेज की सुबह वाली वीडियो जरूर देख करके जाना, प्रीवियस ईयर पर जरूर ध्यान दे करके जाना, पटवारी, वनरक्षक और आपका आबकारी, इन तीनों के साइंस वाले प्रश्न जरूर पढ़ करके जाना। तीनों की पी डी एफ एक साथ में आपको हमारे Telegram channel success junction live में मिल जाएगी, आप इसको सर्च कर लेना, टेलीग्राम पर जाकर के सर्च करना success junction live discuss group है, यहाँ पर आपको इसकी तीनों की पी डी एफ एक साथ में मिल जाएगी, ठीक है। लूसेंट का विविध आपको पढ़ करके जाना है, इकोनॉमिक्स वाली हमारी वीडियो जरूर देख करके जाना, वहां से दो तीन नंबर पक्के हो जाएंगे। और पादप जगत का जो हमने वीडियो बना रखा है उसको जरूर देख करके जाना। आज प्रश्न पूछा गया था, ऐसे मतलब मिलाने के लिए पूछा गया था, एक मतलब सामने सामने कि सबसे बड़ा जीव, सबसे बड़ा पादप जगत कौन सा है, ऑर्थोपोडा है, ऐसे करके जो है एक प्रश्न बना था, लेकिन मिलाने वाला बना था, ऐसे करके जोड़ी मिलाने वाला। तो ये आप डिटेल में तभी आपको जानकारी होगी जब आप पादप जगत वाला वीडियो हमारा देख लेंगे। तो सर्च कर लेना पादप जगत बाई success junction, तो वो वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा, नहीं तो आप चैनल के लोगों पर क्लिक करके थोड़ा सा अंदर जाएंगे तो आपको वो सारे वीडियो मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए ये हमारा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है, इसको ज्वाइन कर लेना, यहाँ पर आपको इस वीडियो की पी डी एफ मिल जाएगी। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है डिस्कस ग्रुप, यहाँ पर आप अपनी बातें रख सकते हैं, किसी से कुछ भी पूछ भी सकते हैं, ठीक है। और यहीं पर आपको पटवारी और और आबकारी और वनरक्षक तीनों की पी डी एफ मिल जाएगी, जो पेपर हुए हैं पेपर की पूरी पी डी एफ मिल जाएगी। इसके अलावा यहाँ पर आपको बहुत सारी किताबें मिल जाएंगी, जैसे राकेश यादव सर के क्लास नोट्स मिल जाएंगे, आदित्य रंजन सर का फॉर्मूला बुक मिल जाएगी, आदित्य पटेल सर की बुक मिल जाएगी, नीतू मैम की इंग्लिश बुक मिल जाएगी, जी के G S M P G के की बुक मिल जाएगी, free of cost P D F form में सारी किताबें आपको मिल जाएंगी। पिनेकल की बुक मिल जाएगी आपको, ठीक है ना, किरण प्रकाशन की बुक बुक मिल जाएगी। तो ये सब आप जाकर के फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट सेक्शन में जाएंगे तो आपको ये सारी वीडियो, ये सारी पी डी एफ आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी भाई इतने मेहनत हमने आपके लिए कर दिया, आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने उन सभी दोस्तों के पास में जो आगे एग्जाम देने वाले हैं mp police का, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिए, क्योंकि लगातार बारह सितंबर तक हम आपका एग्जाम एनालिसिस इसी तरह से डिटेल में करवाने वाले हैं। अब कुछ देर बाद आप देखेंगे ये सारे प्रश्न आपको अलग अलग चैनल पर देखने को मिल जाएंगे, कॉपी पेस्ट हो जाता है हमारे वीडियो अपलोड करने के बाद में ही, पर कोई दिक्कत नहीं, आपको ओरिजिनल कंटेंट केवल आपके अपने चैनल success junction पर सबसे पहले देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो जल्द ही मिलते हैं आपके दोपहर वाली सेकंड शिफ्ट के एग्जाम एनालिसिस में। कुछ हमारे हमारे मित्र बंधु वहाँ पर गए हुए हैं, तो उनसे हमें अच्छे जो ऑथेंटिक प्रश्न हैं वो आपके पास में आज देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। सेकंड शिफ्ट में देव शर्मा जी का एग्जाम है, तो बहुत सारे प्रश्न आज हमको वहाँ से मिलने वाले हैं। चलिए मिलते हैं सेकंड शिफ्ट के एग्जाम एनालिसिस में।
आपकी सेकंड शिफ्ट साढ़े बारह से ढाई बजे के बीच में है, तो तीन बजे तक हमारे पास में प्रश्न आ जाएंगे और चार बजे से पहले पहले आपको आपका एग्जाम एनालिसिस का वीडियो देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो मिलती है सेकंड शिफ्ट में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।